देखिए, ज़िंदगी में आप कितनी बार हारे हैं ये कोई मायने नहीं रखता, लेकिन आप जीतने के लिए पैदा हुए हैं, इस बात को हमेशा याद रखिएगा। देखिए, आज है 18 अगस्त का दिन और आज की वीडियो में total 10 most important current affair के प्रश्नों पर हम चर्चा करेंगे। तो बने रहिए शुरू से लास्ट वीडियो में और वीडियो के लास्ट में जो पाँच क्वेश्चन पूछे जाते हैं इनका उत्तर जरूर दीजिएगा। और देखिए, जो लोग हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ में बेल आइकन प्रेस कर देंगे और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। देखिए, पहला प्रश्न आज का कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक पेट्रोल में 20 परसेंट एथेनॉल मिलाने का लक्ष्य रखा है। देखिए, एथेनॉल को हम कहते हैं एथिल एल्कोहल, जिसको आप पीते हैं दारू बना के जो है। तो देखिए, एथिल अल्कोहल को 20 परसेंट तक पेट्रोल में मिलाने का लक्ष्य रखा गया है 2025 तक। देखिए, कुछ खास पॉइंट को मैं आपको जो है बताऊंगा अभी, इसको आपको जो है आराम से समझना पड़ेगा क्योंकि एक एक पॉइंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए, भारत के जो पेट्रोलियम मंत्री, इनका नाम है हरदीप सिंह पुरी, याद रखिएगा इसको। और इन्होंने अभी हाल ही में अपना स्टेटमेंट दिया कि कुछ जगहों पर अप्रैल 2023 से ही पेट्रोल में 20 परसेंट एथेनॉल जो आपका है इसकी ब्लेंडिंग मिलेगी आपको। यानी कि कुछ पेट्रोल पंप भारत में ऐसे होंगे जहां पर पेट्रोल में 20 परसेंट एथेनॉल जो है मिला दिया जाएगा 2023 तक। लेकिन असली टारगेट ईयर 2025 है। 2025 तक भारत के सभी पेट्रोल पंपों पे जो आपका पेट्रोल मिलेगा उसमें 20 प्रतिशत जो है एथेनॉल यानी कि एथिल अल्कोहल मिक्स होगा। देखिए, इसके पहले सरकार ने एक लक्ष्य बनाया था कि जो आपका नवंबर 2022 का महीना होगा, ठीक है, तो नवंबर 2022 तक पूरे भारत में जितने भी पेट्रोल पंप हैं उनमें 10 परसेंट जो है एथेनॉल का ब्लेंडिंग होगा, यानी कि 10 परसेंट एथेनॉल मिक्स किया जाएगा। लेकिन इस टारगेट का जो समय था उससे पहले यानी कि कुछ महीने पहले ही जून में ही जो है ये लक्ष्य अपना हासिल कर लिया सरकार ने। यानी कि जून 2022 में सरकार ने पेट्रोल में 10 प्रतिशत एथेनॉल मिलाने का लक्ष्य हासिल कर लिया है, याद रखिएगा इसको। और ये लक्ष्य था यानी कि 10 परसेंट एथेनॉल मिलाने का जो लक्ष्य था ये था नवंबर 2022। तो इसको भी नोट कर लीजिएगा कि 10 परसेंट एथेनॉल मिलाने का लक्ष्य भारत हासिल कर चुका है। अब 20 परसेंट एथेनॉल मिलाने का लक्ष्य जो है पेट्रोल में 2025 तक जो है पूरा किया जाएगा। और दूसरा प्रश्न कि सरकारी अनुमान के अनुसार भारत 2028-29 के वित्तीय वर्ष तक कितने ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बन जाएगा? तो देखिए, सरकारी अनुमान के अनुसार भारत जो है ये 2028-29 के वित्तीय वर्ष तक 5 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर यानी कि 5000 अरब डॉलर की अर्थव्यवस्था बन जाएगा। देखिए, एक और टारगेट वाला प्रश्न आ गया है, किस वित्तीय वर्ष तक जो है कितने अरब डॉलर की भारत अर्थव्यवस्था बनेगा, तो इसको भी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है नोट कर लीजिएगा। देखिए, एक खास बात और है, 2028-29 तक टारगेट तो बना लिया गया है कि भारत को 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बना दिया जाए, लेकिन इसके लिए जो है भारत को 8 चुनौतियों का जो है सामना करना पड़ेगा। ये 8 चुनौतियां कौन-कौन सी हैं? देखिए, सबसे पहला चुनौती होगा कि भारत में निवेश को बढ़ाना, यानी कि विदेशी कंपनियों को भारत में बुलाकर उनकी ब्रांचेज खोलना, ये सबसे बड़ा चुनौती रहेगा। या फिर भारतीय कंपनियों में जो विदेशी कंपनियां ये निवेश करें, ये सबसे बड़ी चुनौती रहेगी। और दूसरा उत्पादकता यानी कि प्रोडक्शन को बढ़ाना, तीसरा शिक्षा और स्वास्थ्य परिणामों में सुधार, और अगला रहेगा आपका रोजगार पैदा करना, फिर कृषि उत्पादकता बढ़ाना पड़ेगा भारत में, और उसके बाद व्यापक आर्थिक स्थिरता बनाए रखना पड़ेगा, वैश्विक मेगा रुझानों का प्रबंधन करना पड़ेगा और शासन में सुधार करना शामिल है। ये नहीं कि करप्शन को बढ़ाकर सरकार घोटाले करते रहे और भारत पे जो है पाँच ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था भी बन जाए, तो ऐसा नहीं होगा। शासन में सुधार करना पड़ेगा, ईमानदार सरकार मतलब जो है उसको बनाना पड़ेगा भारत में। अगला कि हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने राजस्थान के किस जिले में दुर्गादास राठौड़ की तीन सौ पचासीवीं जयंती पर वीर दुर्गादास राठौड़ की प्रतिमा का अनावरण किया? तो देखिए ये प्लेस आपका राजस्थान का जोधपुर है। याद रखिएगा राजस्थान के जोधपुर में दुर्गादास राठौड़ की तीन सौ पचासीवीं जयंती पर वीर दुर्गादास राठौड़ की प्रतिमा का जो है अनावरण किया गया। देखिए एक खास बात और है, जो आपकी सत्रहवीं शताब्दी थी, सत्रहवीं शताब्दी में जो है जो महाराजा जसवंत सिंह थे, इनकी मृत्यु के बाद वीर दुर्गादास राठौड़ ने अकेले अपने दम पर मारवाड़ यानी कि जोधपुर पर जो है राठौड़ वंश के शासन को बनाए रखा था। देखिए जो आपके दुर्गादास राठौड़ है, इन्होंने 13 अगस्त 1638 से 22 नवंबर 1718 तक अपना जो है आधिपत्य बनाए रखा। कहाँ पर? जोधपुर में यानी कि मारवाड़ में। और ये करने के लिए उन्होंने मुगल शासक औरंगजेब को जो है चुनौती दी थी, यानी कि औरंगजेब को धूल चढ़ाकर इन्होंने लगातार सोलह सौ अड़तीस से 1718 तक जो है अपना शासन बनाए रखा। देखिए जो आपके दुर्गादास राठौड़ हैं, इनके पिता का नाम था आसकरण राठौड़ और ये महाराजा जसवंत सिंह के मंत्री थे और इनके माता का नाम था नेत कंवर बाई। देखिए दुर्गादास का जो पालन पोषण है ये लुनाव नाम के गांव में हुआ था और 22 नवंबर 1718 को सिप्रा के तट पर, सिप्रा एक नदी है, तो सिप्रा नदी के तट पर उज्जैन में जो है दुर्गादास की इक्यासी वर्ष की आयु में मृत्यु हो गई थी। और देखिए लाल पत्थर में इनकी छतरी अभी भी चक्रतीर्थ उज्जैन में बनी हुई है, जो कि सभी स्वतंत्रता सेनानियों और राजपूतों के लिए तीर्थ है। देखिए दुर्गादास राठौड़ के बारे में मैंने इसलिए बता दिया क्योंकि ये हमारे बहुत ही एक तरीके से कहा जाए महान शासक थे भारत के, ठीक है। और जो लोग राजस्थान से हैं वो इनके बारे में नोट कर लेंगे, क्योंकि राजस्थान में जो लोकल एग्जाम्स होते हैं या फिर राजस्थान पीसीएस का एग्जाम होता है, उसमें राजस्थान के जो लोकल योद्धा, वीर पुरुष या फिर महाराजा थे उनके बारे में पूछा जाता है, तो नोट कर लीजिएगा इसको, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए हमारे जो पूर्वज थे उनके बारे में जानना भी हमें बहुत ज़रूरी है और एग्जाम में तो पूछा ही जाएगा ये सारी चीज़ें।
चौथा प्रश्न है कि डूरंड कप का कौन सा सीजन 16 अगस्त से 18 सितंबर के बीच में आयोजित होगा? तो देखिए डूरंड कप का 131वां संस्करण जो है ये 16 अगस्त को शुरू होगा और 18 सितंबर तक आयोजित होगा, ठीक है। देखिए एशिया के सबसे पुराने क्लब फुटबॉल टूर्नामेंट में से एक है आपका डूरंड कप और इसका शुरुआत हो चुका है 16 अगस्त से, ठीक है। तो 16 अगस्त को ये शुरू हो गया हो गया है और 18 सितंबर तक ये चलेगा। आइए थोड़ा सा डूरंड कप के बारे में हम जान लेते हैं। देखिए रेलवे के जितने भी एग्जाम हुए हैं, रिकॉर्ड है, उनमें एक प्रश्न जरूर घुसा देता है कि डूरंड कप किस खेल से संबंधित है। तो डूरंड कप जो है एक फुटबॉल टूर्नामेंट है, नोट कर लीजिएगा, हमेशा याद रखिएगा। देखिए डूरंड कप का जो एक सौ इकतीसवां सीजन है ये 16 अगस्त से 18 सितंबर के बीच में कोलकाता के साल्ट लेक स्टेडियम और किशोर भारती स्टेडियम में खेला जाएगा। और इसके अलावा डूरंड कप जो है ये इसके कुछ मैच जो है इम्फाल के, देखिए इम्फाल जो है मणिपुर की राजधानी है, तो इम्फाल के खुमान लंपक स्टेडियम और गुवाहाटी के इंदिरा गांधी एथलेटिक स्टेडियम में जो है ये खेले जाएंगे। और देखिए इस सीज़न में टीमों की संख्या को बढ़ाया गया है। पहले इस टूर्नामेंट में 16 टीमें खेलती थी, लेकिन इस बार इस टूर्नामेंट में जो है टीमों की संख्या बढ़ गई है। देखिए पश्चिम बंगाल, असम और मणिपुर, याद रखिएगा पश्चिम बंगाल, असम और मणिपुर जो है ये डूरंड कप 2022 की मेजबानी कर रहे हैं और इन तीनों प्रदेशों में विभिन्न जगहों पर इसका आयोजन होने वाला है। और ये आयोजन स्थल मैंने आपको बता दिए कि पश्चिम बंगाल में कोलकाता के साल्ट लेक स्टेडियम और किशोर भारती स्टेडियम में, साथ में मणिपुर के खुमान लंपक स्टेडियम में और असम के गुवाहाटी के इंदिरा गांधी एथलेटिक स्टेडियम में जो है इसके मैचों का आयोजन होने वाला है। देखिए इस साल जो है 20 टीमें भाग लेंगी, इसमें पहले 16 टीमें भाग लेती थीं, यानी कि 4 टीमें बढ़ गई हैं। और इसमें जो है यानी कि इन 20 टीमों में 11 टीमें आईएसएल की होंगी, 5 टीमें आई लीग की होंगी और इंडियन आर्मी की जो है 4 टीमें इसमें खेलेंगी। और देखिए डूरंड कप जो है इसके बारे में सबसे खास बात है कि इस कप की शुरुआत 131 साल पहले 1888 में शिमला यानी कि हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में हुई थी। और इस टूर्नामेंट की सबसे सफल टीमें हैं मोहन बागान और ईस्ट बंगाल, ठीक है। और देखिए दोनों टीमों ने यानी कि मोहन बागान ने और ईस्ट बंगाल ने 16-16 बार जो है मोहन बागान कप को जीता है। और देखिए खास बतौर है अभी कुछ सालों पहले जो है इनका जो परफॉर्मेंस है ये काफ़ी बेकार रहा, इनका प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा मोहन बागान का और ईस्ट बंगाल का। देखिए मोहन बागान ने सन 2000 में अपना आखिरी जो है ये जो आपका डूरंड कप है इसको जीता था और ईस्ट बंगाल ने 2004 में आखिरी बार जो है डूरंड कप को जीता था। ये सारे पॉइंट समझ लीजिए एग्जाम में पूछे गए पॉइंट हैं और इनको नोट कर लीजिएगा। ये आपको किसी भी किताब में नहीं मिलने वाला है, किसी भी करंट अफेयर के मैगजीन में नहीं मिलने वाला है। तो ये जो सेलेक्टिव मटेरियल मैंने बहुत मेहनत से कलेक्ट किया है, आराम से इसको नोट करके एग्जाम में अपना हंड्रेड परसेंट स्कोर कीजिए।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने भारत की पहली खारे पानी से रोशन होने वाली लालटेन का अनावरण किया, इस लालटेन का क्या नाम है? तो देखिए एक ऐसी लालटेन बनाई गई है जो कि समंदर के खारे पानी से जो है रोशन होती है, इसका नाम रोशनी रखा गया है। ये लालटेन आपको यहाँ पे दिख रही है, जो भारत के केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो है इसको अभी हाल ही में लॉन्च कर रहे हैं, इसका अनावरण कर रहे हैं। देखिए इस लालटेन की खास बात यह है कि इस लालटेन में एलईडी बल्ब को जलाने के लिए क्या होता है यूज़, समंदर का पानी। समंदर का कौन सा पानी? खारा। देखिए समंदर का पानी खारा होता ही है, सबको पता है। और देखिए इस लालटेन में यूज होने वाला जो समंदर का खारा पानी है ये इलेक्ट्रोडों के बीच में इलेक्ट्रोलाइट के तौर पर काम करता है। और अगर आपको समंदर का पानी नहीं मिला तो आप इस लालटेन में जो है सादे पानी में नमक मिलाकर जो है इसको यूज कर सकते हैं, ये तब भी काम करेगा, यानी कि पानी में नमक होना जरूरी है। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2022 में थोक महंगाई घटकर कितने फीसदी पर जो है पहुंच गई? तो देखिए जुलाई 2022 में थोक महंगाई घटकर तेरह दशमलव नौ तीन परसेंट जो है ये पहुंच गई थी। देखिए खाद्य वस्तुओं यानी कि खाने पीने की वस्तुओं और विनिर्मित उत्पादों की कीमतों में नरमी से थोक कीमतों पर आधारित मुद्रास्फीति जुलाई में घटकर तेरह दशमलव नौ तीन परसेंट जो है इस पर आ गई। देखिए जो आपका थोक मूल्य सूचकांक यानी कि जो आपका होलसेल प्राइस इंडेक्स है इस पर आधारित मुद्रास्फीति इससे पिछले महीने यानी कि जो आपका जून का महीना था, जून महीने में पंद्रह दशमलव एक आठ फीसदी थी और मई में ये पंद्रह दशमलव आठ आठ फीसदी थी। और आपको बता दूं पिछले साल जुलाई महीने में जो है यानी कि 2021 में जुलाई महीने में जो है ये जो आपका होलसेल प्राइस इंडेक्स यानी कि थोक मूल्य सूचकांक है ये आपका ग्यारह दशमलव पाँच सात फीसदी था। तो इसको नोट कर लीजिएगा। और अगला प्रश्न है कि स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूरे होने पर अंतरिक्ष में पृथ्वी से कितने किलोमीटर की ऊंचाई पर नेशनल फ्लैग यानी कि भारतीय ध्वज फहराया गया? तो देखिए तो देखिए इस साल जो है आज़ादी का 75 साल पूरा हो गया है और हमने इस साल छिहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया है। इसको नोट कर लीजिएगा, ये दोनों पॉइंट जो है इंपॉर्टेंट है। और पिछले सेशन में इसके बारे में मैंने बताया भी था आपको, तो पुराने Current Affairs को देख के रिवाइज कर लीजिएगा। मतलब पिछले 15 अगस्त से लगाए अब तक के सभी Current Affairs को देखकर रिवाइज कर डालिए। देखिए टोटल 30 फीट की ऊंचाई पर आकाश में जो है भारतीय ध्वज को फहराया गया था आज़ादी के 75 वर्ष पूरे होने पर। देखिए एक कंपनी है स्पेस किड्ज इंडिया, इसने एक गुब्बारे के जरिए तिरंगे को अंतरिक्ष में भेजा था, यानी कि 30 किलोमीटर की ऊंचाई पर भेजा था। देखिए जो आपका स्पेस किड्ज इंडिया है ये संगठन देश के लिए युवा वैज्ञानिकों को बनाने वाला एरोस्पेस संगठन है। अगला है कि स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर कितने पुलिस कर्मियों को जो है सम्मानित किया गया? देखिए हर साल स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर जो भारत के पुलिसकर्मी होते हैं, सैन्यकर्मी होते हैं, इन सभी को जो है सम्मानित किया जाता है। तो इस बार जो है कुल एक हज़ार बयासी पुलिसकर्मियों को जो है सम्मानित किया गया आज़ादी के छिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर, यानी कि 75 साल पूरे होने पर।
देखिए, स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल यानी कि सीएपीएफ और राज्य पुलिस के कुल एक हज़ार बयासी पुलिसकर्मियों को सम्मानित किया गया है। देखिए, सरकारी बयान के मुताबिक वीरता के लिए इस बार तीन सौ सैंतालीस पुलिस पदक, विशिष्ट सेवा के लिए सत्तासी राष्ट्रपति पुलिस पदक और सराहनीय सेवा के लिए कुल छः सौ अड़तालीस पुलिस पदक जो है प्रदान किए गए हैं। और ये पदक किनको किनको दिए गए हैं ये चीज़ें मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ। देखिए, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने बताया कि वीरता के लिए तीन सौ सैंतालीस पदकों में से 204 कर्मियों को जम्मू कश्मीर में वीरतापूर्ण कार्य करने के लिए दिया गया है और 80 पुलिसकर्मियों को वामपंथी, चरमपंथ और नक्सली हिंसा प्रभावित स्थानों में वीरता का प्रदर्शन करने के लिए दिया गया है और 14 पुलिसकर्मियों को जो है क्षेत्र में बहादुरी का परिचय देने के लिए जो है जो आपका वीरता के लिए पदक है ये दिया गया है। और देखिए, रिपोर्ट के मुताबिक सबसे ज़्यादा 109 वीरता पदक केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल को यानी कि सीआरपीएफ को मिला है और इसके बाद जम्मू कश्मीर पुलिस को 108 पदक और सीमा सुरक्षा बल को 19 और भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस यानी कि आईटीबीपी और सशस्त्र सीमा बल को यानी कि एसएसबी को छः छः पदक मिले हैं। और देखिए, राज्य पुलिस बलों में बयालीस वीरता पदक महाराष्ट्र को मिला है और पंद्रह पदक जो है छत्तीसगढ़ को मिला है। तो टोटल पदकों की संख्या मैंने बता दी है कि किसको किसको कितना मिला है, इसको नोट कर लीजिएगा और एक बार फिर से वीडियो को देख लीजिएगा ताकि ये सारे आंकड़े आपके दिमाग में बैठ जाएं। अगला कि विलियम रूटो किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो देखिए, अभी हाल ही में केन्या के नए राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है विलियम रूटो ने। यहाँ पे इनकी फोटो दिख रही है। और विलियम रूटो ने केन्या के राष्ट्रपति के पद पर उहुरू केन्याटा का स्थान लिया है। देखिए, जो आपके विलियम रूटो हैं, इसके इसके पहले यानी कि राष्ट्रपति बनने के पहले नौ साल से ये केन्या के राष्ट्रपति के रूप में काम कर रहे थे। देखिए, केन्या जो है इसकी राजधानी है नैरोबी और यहाँ की मुद्रा है शिलिंग। अगला है कि सुल्तान अजलन शाह कप 2022 का आयोजन किस महीने में किया गया? तो देखिए, सुल्तान अजलन शाह कप 2022 का जो आयोजन है ये नवंबर 2022 में किया जाएगा। देखिए, सुल्तान अजलन शाह कप जो है ये एक हॉकी टूर्नामेंट है, याद रखिएगा। देखिए, ये प्रश्न भी रेलवे के एग्जाम में बहुत पूछा गया है कि सुल्तान अजलन शाह कप जो है ये किस खेल से संबंधित है, तो ये एक हॉकी टूर्नामेंट है और ये बहुत ही विशेष टाइप का टूर्नामेंट है क्योंकि इसके बारे में बहुत सारे फैक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए, सुल्तान अजलन शाह कप अंतर्राष्ट्रीय पुरुष हॉकी टूर्नामेंट जो है ये दो साल बाद 16 से 25 नवंबर तक जो है मलेशिया के ईपो में आयोजित किया जाएगा। दो साल तक इसका आयोजन कोरोना के कारण रुका हुआ था। देखिए, कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण इस प्रतिष्ठित टूर्नामेंट का जो आयोजन है पिछले दो सालों से नहीं किया गया। आखिरी बार इसका जो आयोजन है ये साल 2019 में किया गया था। तो 2019 में आयोजित होने के बाद 2020 और 2021 में इसको कैंसिल कर दिया गया था कोरोना के कारण।
और देखिए खास बात और है, 2019 में जो आपका सुल्तान अजलन शाह कप हुआ था, ठीक है, तो उसका विनर कौन था? दक्षिण कोरिया। दक्षिण कोरिया ने फाइनल में भारत को हराकर जो है सुल्तान अजलन शाह कप 2019 जो है जीता था। याद रखिएगा इसको, क्योंकि देखिए इस साल का आयोजन तो होने ही वाला है, लेकिन पिछले साल का जो विनर है, यानी कि पिछले आयोजन का जो विनर है, इसका नाम भी एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए कोई भी आयोजन जब होता है तो एग्जाम में जो है एग्जामिनर दो चीज़ों चीज़ों पर फोकस करता है कि इस बार का विजेता कौन है और पिछली बार विजेता कौन था। तो कभी-कभी जो खुराफाती एग्जामिनर होते हैं वो पिछले बार का ही पूछते हैं कि बताओ बेटा पिछले बार फला कप जो है किसने जीता था। तो 2019 में Sultan Azlan Shah cup hockey tournament को किसने जीता था? दक्षिण कोरिया ने भारत को हराकर। और इस बार का जो विनर होगा इसका पता चलेगा कब? 25 नवंबर को। इसको याद रखिएगा, 25 नवंबर को मैं बताऊंगा कि Sultan Azlan Shah cup hockey tournament 2022 का विनर कौन है। देखिए इस बार जो आपका Sultan Azlan Shah cup hockey tournament आयोजित होगा तो इसमें जो है भारत और ऑस्ट्रेलिया सहित टोटल छः टीमों को जो है आमंत्रित किया गया है। सबसे अधिक अजलन शाह टूर्नामेंट जो है ऑस्ट्रेलिया ने जीते हैं और 10 बार ऑस्ट्रेलिया ने जो है इस टूर्नामेंट को जीता है। अगर एग्जाम में पूछा जाए कि सबसे अधिक Sultan Azlan Shah cup hockey tournament किसने जीता है, तो ये जीता है ऑस्ट्रेलिया ने, और ऑस्ट्रेलिया ने 10 बार इसको जीता है। और देखिए भारत जो है ये 5 बार जो है इस खिताब को जीत चुका है। पाकिस्तान, दक्षिण कोरिया ये दोनों देश जो है 3 बार इस खिताब को जो है जीत चुके हैं। देखिए याद रखिएगा भारत ने 5 बार जो है सुल्तान अजलन शाह कप को जीता है। देखिए जो आपका सुल्तान अजलन शाह कप है इसके बारे में याद रखिएगा कि ये हमेशा मलेशिया में ही आयोजित होता है और ये मलेशिया में आयोजित होने वाला एक वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय पुरुष मैदानी हॉकी प्रतियोगिता है। यानी कि ये केवल पुरुष कैटेगरी में आयोजित होता है, महिला कैटेगरी में आयोजन इसका नहीं होता है। देखिए ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रेलिया ने जो है अब तक सबसे ज़्यादा बार जो है 10 बार ये प्रतियोगिता जीती है और साल 2019 में दक्षिण कोरिया भारत को हराकर अजलन शाह कप 2019 का जो विजेता बना था, नोट कर लीजिएगा आप। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs. और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन पे। आज का पहला प्रश्न है कि हाल ही में किसने ऑपरेशन यात्री सुरक्षा शुरू किया, बताइए। दूसरा कि हाल ही में किस बैंक ने उत्सव सावधि जमा योजना शुरू की है, आंसर बताइए। तीसरा कि अंतर्राष्ट्रीय समुद्री भोजन शो 2023 की मेजबानी कौन करेगा, बताइए। और चौथा प्रश्न कि हाल ही में राकेश झुनझुनवाला का निधन हो गया, ये किस क्षेत्र के दिग्गज थे, बताइए। पांचवा कि हाल ही में किस राज्य के तीसरे हवाई अड्डे का नाम डोनी पोलो हवाई अड्डा रखा गया, बताइए।
और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन के सही उत्तरों की। देखिए क्वेश्चन का पहला प्रश्न है कि विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस जो है ये किस तिथि को मनाया जाता है? तो देखिए हर साल चौदह अगस्त को मनाया जाता है। दूसरा था कि पंद्रह अगस्त को लाल किले से देश को कौन संबोधित करता है? तो देखिए भारत के प्रधानमंत्री संबोधित करते हैं पंद्रह अगस्त को और छब्बीस जनवरी को राष्ट्रपति करते हैं। और अगला था कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यपालक अधिकारी कौन बने हैं? तो देखिए इनका नाम है आशीष कुमार चौहान। और चौथा था कि हाल ही में रामसर स्थलों की सूची में कितने नए आर्द्र भूमि क्षेत्रों को शामिल किया गया है? तो देखिए इनकी संख्या ग्यारह है। और इसके बारे में परसों का वीडियो देख के कुछ और भी इंफॉर्मेशन थी, उसको रिवाइज कर लीजिएगा। पांचवा प्रश्न था कि हाल ही में श्रीलंका ने 16 से 22 अगस्त तक हम्बनटोटा बंदरगाह पर किस देश के शोध जहाज युआन वांग फाइव को डॉक करने की अनुमति दी? तो देखिए देश आपका चीन है। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत।